हेलो एवरीवन, आज हम लेकर के आए हैं बहुत ही टेस्टी चटपटे कुरकुरे मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से आप घर में रखे हुए सामानों से इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। आप इसे बच्चों को टिफ़िन के लिए बना सकते हैं, मेहमानों के आने पे बना सकते हैं, शाम की चाय के संग बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी चटपटा और मज़ेदार नाश्ता है। तो चलिए नाश्ते की इस नई रेसिपी को बनाना देखते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पे आलूओं को उबाल के ठंडा करके छील लिया था। अब इनको हमें मैश कर लेना है। तो यहाँ पे आलूओं को हम थोड़ा सा मोटा मोटा ही मैश कर रहे हैं। इससे आलू का जब हम मसाला तैयार करेंगे ना तो भुनने में बहुत ही आसानी होगी। ये तली में चिपकेगा नहीं और आसानी से मसाला भुन के तैयार हो जाएगा। तो मसाला भुनने के लिए सबसे पहले हम पैन में डाल रहे हैं कुकिंग ऑयल। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को चटकने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज। प्याज को हम थोड़ी देर के लिए इसमें भून लेंगे। प्याज को हमें बस सॉफ्ट करने तक ही पकाना है। जैसे ही प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चुटकी हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक और सादा नमक लिया है। प्याज पे मसालों को डालेंगे, फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। अब इसमें हम उबले और मैश किए हुए जो आलू रखे थे उनको डाल देंगे। आलूओं को हमें मसाले के संग अच्छे से भून लेना है। आलूओं को भूनते समय थोड़ा सा दबाते हुए भूनेंगे, इससे जो इसमें बड़े वाले चंक्स होंगे वो टूट जाएँगे और ये बिल्कुल भी तली में चिपकेगा नहीं। बहुत ही आसानी से बहुत ही बढ़िया सा हमारा ये चटपटा सा आलू का फीलिंग बनकर के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आलू हमारा अच्छे से भुन गया है। अब इसमें बड़े वाले चंक्स भी नहीं रह गए हैं और पैन को ये छोड़ने भी लगा है, यानी बिल्कुल भी अब इनमें मॉइस्चर नहीं रह गया है। बहुत ही बढ़िया सी सोनी सी खुशबू आने लगी है। तो इसे साइड में रखेंगे और अब हम ले लेंगे एक पैन में एक कटोरी पानी। पानी में हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। नमक को थोड़ा सा घुल जाने देंगे और अब इस पानी को हमें गर्म कर देना है। तो थोड़ी देर में देखिए इसमें उबाल आने लगा है। जब उबाल आ जाएगा तो फ्लेम को बिल्कुल लो करेंगे और इसमें डालेंगे एक कटोरी नाप करके सूजी। ये वही कटोरी है जिससे हमने पानी नाप करके डाला था। ध्यान रखिएगा इस टाइम हमें फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, वरना सूजी बहुत जल्दी से गाढ़ी हो जाएगी और पक नहीं पाएगी। सूजी डालने के बाद इसको हमें चलाते हुए पका लेना है और सूजी डालते समय हमें लगातार चलाते रहना है ताकि इसमें गुलटियाँ ना पड़ें।
तो यहाँ देखिए, इसने तुरंत पानी को सोख लिया है। फ्लेम बिल्कुल लो है धीमी धीमी आंच पे इसको हम चलाते हुए तब तक पकाएँगे जब तक कि ये डो फॉर्म में ना आ जाए। तो सूजी को पकने में बहुत कम समय लगता है, बस दो से तीन मिनट में ही ये देखिए सूजी हमारी इकट्ठा हो गई है और नीचे से पैन को भी छोड़ने लगी है, यानी कि ये बढ़िया से पक चुकी है। अब हमें फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसे नीचे उतार के रख देना है ठंडा होने के लिए। जैसे ये ठंडी हो जाएगी इसको हम मसलते हुए गूँथ लेंगे, जैसे कि हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं, ताकि ये बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए। अब एक बड़े साइज़ का इसमें से बॉल निकालेंगे और इसको इस तरह से टिक्की का शेप देते हुए बड़ा कर लेंगे। यहाँ पे हमें सूजी की एक रोटी बना के तैयार करनी है। तो रोटी बनाते समय मैंने चकले और बेलन पे हल्का सा ऑयल लगा दिया है ताकि ये चिपके नहीं। और इस रोटी को हमें बहुत पतला नहीं बनाना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। रोटी बेलने के बाद इसको किसी भी कटोरी या गिलास से हमें काट लेना है। ये देखिए, ये हमारी कटोरी इतनी बड़ी एक पूरी कट के तैयार है। अब दूसरी काट लेते हैं। तो ये देखिए छोटी पड़ रही है, इसको थोड़ा सा बेलन से बड़ा करेंगे तो यहाँ पे बहुत ही आसानी से ये कट जाएगा। ये देखिए, यहाँ पे हमारा दूसरा वाला भी पूरी कट के तैयार है। अब ये जो बची हुई कटिंग है ना, इसको हम इकट्ठा कर लेंगे और फिर से आटे में मिला लेंगे और दोबारा इसी तरीके से पूरी बनाते हुए कटोरी से काट करके छोटी छोटी सी पूरियाँ बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच पूरियाँ बना करके तैयार कर ली है। अब जो आलू का हमने फिलिंग बनाया था उसको बीच में रखते हुए इसे फोल्ड कर लेंगे कुछ इस तरह से। फिलिंग आप अपने इच्छा अनुसार कम और ज़्यादा भर सकते हैं, वैसे ज़्यादा रहेगी तो ज़्यादा चटपटी और खाने में मज़ेदार टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच फिलिंग को रखना है एक किनारे पे और इसको डबल मोड़ देना है। ये देखिए ऐसे उठाएँगे और मोड़ देंगे। बहुत ही आसानी से ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। नाश्ते को इस तरह बनाने के बाद आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। जैसे आपको शाम को इसे बनाना है बना लीजिए, जो बचा हुआ नाश्ता है उसे फ्रिज में रख दीजिए। अगले दिन आप इसे फिर से फ्राई करके बिल्कुल ताज़ा फ्रेश नाश्ता बना सकते हैं। तो यहाँ पे चार से पाँच मैंने बना लिया है। अब हम ले रहे हैं एक कटोरी मैदा और इसमें डालेंगे आधा चम्मच से कम नमक, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। इनको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका हमें घोल बना के तैयार करना है। तो पानी डालते जाएँगे और चलाते जाएँगे। इसको अच्छे से पहले हम थोड़े पानी में मिक्स कर लेंगे, फिर थोड़ा सा पानी डाल के इसे पतला करेंगे।
यहाँ पे जो घोल हमें बनाना है, इसे बहुत ना पतला बनाना है, ना तो बहुत ही गाढ़ा बनाना है। मीडियम कंसिस्टेंसी की यहाँ पे हमें घोल बना के तैयार करनी है और इसे हमें लम्स फ्री बनाना है, बिल्कुल इसमें गांठें गुलटियाँ नहीं रहनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे घोल हमारा बन गया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये इतना गाढ़ा है कि चम्मच से गिरा रहे हैं तो बहुत ही आसानी से गिर रहा है और चम्मच के पीछे इसकी कोटिंग भी हो रही है। उंगली से एक लाइन ड्रॉ करके मिला रहे हैं तो देखिए आपस में मिल नहीं रहा है, तो बस इतना ही पतला घोल हमें चाहिए। अब जो नाश्ता हमने बना के तैयार किया था उसको हम इसमें डिप करेंगे, एक्स्ट्रा निकल जाने देंगे और गरम तेल में डालते हुए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ऑयल को हमें अच्छे से गर्म रखना है, उसके बाद नाश्ते को डालना है। मैंने यहाँ पे घोल बनाने के लिए मैदे का यूज़ किया है, आप चाहे तो gehu ke aate या चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस नाश्ते को हम एक साइड से हल्का सा होने देंगे और फिर दूसरी साइड पलटेंगे। तो ऊपर से हल्का सा ऑयल डाल दे रहे हैं। ये देखिए नीचे की साइड से ये हल्के से हो गए हैं। अब इनको हम पलट देंगे दूसरी साइड। नाश्ते को हमें दोनों साइड से उलटते पलटते हुए मनचाहा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। तो दूसरी साइड से भी थोड़ा सा होने देंगे, उसके बाद फिर पलटेंगे। फ्लेम को यहाँ पे हमने हाई कर रखा है। नाश्ते को फ्राई होने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, इसलिए फ्लेम को हाई रखा है। अभी थोड़ी देर में देखिएगा इसमें बढ़िया सा कलर आ जाएगा। जब आपका मनचाहा कलर आ जाएगा तब आप इसको ऑयल से बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए नीचे के साइड से इसमें प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब इसको दूसरी साइड पलट देंगे, यानी कि नाश्ते को हमें उलटते पलटते हुए बढ़िया से क्रिस्पी कर लेना है। एक ही साइड से इसको नहीं कलर आने देना है, दोनों साइड से उलटते पलटते रहेंगे तो इसमें एक बराबर से बढ़िया सा कलर आ जाएगा। तो यहाँ लीजिए नाश्ता हमारा बढ़िया से फ्राई हो चुका है, एकदम क्रिस्पी हो गया है। अब इसको हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे और अब इसी तरीके से बाकी के नाश्तों को भी फ्राई कर लेंगे। और एक साइड से होने के बाद दूसरी साइड पलट देंगे। दोनों साइड से उलटते पलटते रहना है इसको, एक ही साइड से छोड़ना नहीं है। अब जब इसमें बढ़िया सा कलर आ जाएगा तो इसको हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे।
तो ये देखिए हमारा दूसरा बैच भी फ्राई हो गया है, इसमें भी अच्छा सा कलर आ चुका है। तो चलिए इसको भी ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं। इसमें कलर देखिए कितना प्यारा आया है, देखने से लग रहा है कि बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो आवाज़ से पता चल रहा है नाश्ता कितना क्रिस्पी बना है। और ये देखिए अंदर चटपटी फीलिंग से भरा हुआ है। बहुत ही टेस्टी चटपटा मज़ेदार नाश्ता है। और आप इसको चटनी के संग, केचप के संग या सॉस के संग खाइए। गर्मा गर्म ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप भी समोसा, कचौरी, पकौड़ी खाने के शौकीन हैं तो ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों ज़रा सा भी ये नाश्ता अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you watching for this video.